हेलो एवरिवन विल्कम पैक टूम यूटुब चैनल दोस्तो मेरा नाम है क्रिश और आज की इस वीडियो में कवर करने जा रहे है एक LED लाइट जी यहां दोस्तो LED लाइट विथ मोसं सेंसर अभी यह मोसं सेंसर का काम क्या होता है कि लाइट को सेंस करती है और आपको जो इस पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना इस वीडियो को लाइक जरूर से गर देना तो चलिए शुरुआत करते हैं जी यहां दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहां पे एक LED लाइट है जो की औरेंच से कलर में दिख रहा है आपको स्ट्राइप जी यहां दोस्तों बाट जो अंदर की लाइट है वो वाइट कलर की रहने वाली है आप देख सकते हो जो सेंटर पॉइंट पर एक छेद नजरा आ रही है वो एक सेंसर है जी यहां दोस्तों सेंसर है जो की लाइट को सेंस करेगी यहां पे आप देख सकते हैं कि दो मिल सॉ को यहीट के वाध की गई है हम उसे करते हैं चेखाओ आउट कीज एक हो करना बहुत जरूरी हां कि आके यह बना कैसे हैं तो यहां पे आप a up in करके पी जो कर सकते हैं आपके लिए क्या प्रोईट की गई है तो यहां पर तो दोस्तो इस kit में जादा कुछ भी नहीं है और ये जो sensor है बहुत ही soft है तो आप इसे जादा हिलाईएगा मत open करने के बाद तो इस तरीके से kit हमें मिल जाती है अब हम इसे कर देंगे जैसे था वैसे पंद तो दोस्तो अब बारी आ जाती है socket में जी हाँ female socket में connect करनी की बारी तो चलिए connect करते हैं और मैं आपको बता दू product के link जी हाँ इस product की best buy link आपको मेरे description box में मिल जाएगी आप check out कर सकते हैं तो चलिए connect करते हैं दोस्तो इस जगह पर हम आ चुके हैं जहाँ पर सीधा socket के साथ एकदम सीधा connection है धूप का तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सूरज की रौसनी इतनी है कि आप इतनी तो guess कर सकते हो कि light बिल्कुल भी नहीं जलने वाली है क्योंकि जो sensor है वो यह sense कर रह light है जिस वज़ा से हम light नहीं on करेंगे तो यहाँ पर धूप की वज़ा से नहीं हो रहा बट आप देखो कि जैसे ही मैं motion जो sensor है उसको मैं cover up करूंगा तो आप देखो कि light चल जाएगा it means वो sense कर रही है कि अब अंधीरा हो गया है जी हां दोस्तों आप देख सकते हो कि यहा light देखने में काफी खुपसूरत लग रहा है अब हम चलते हैं अपने second place के पास तो यह हमारा second place है जहां पे पहले से ही darkness है जिहां दोस्तों पहले से ही darkness है आप देखोगे कि पहले से ही darkness है तो वो पहले ही sense कर ले रही है कि इस place पे darkness है जिस वज़ा से हमें light को on करना है तो वो light on कर दे रही है जी हां दोस्तों ये dark place पे on automatic पहले से ही हो चुकी है हमें यहां पे dark करने की ज़रूरत नहीं पड़े हैं in cases हम एक ऐसी जगह पे चलते हैं जहां पे थोड़ी सी light हो I mean उतना ज्यादा भी नहीं बट थोड़ी सी तो हम आ चुके अपने तीसरे वाले place पे और आप यहां पे देख सकते हो कि यहां पे light पहले से थोड़ी सी है बट फिर भी यह light on है अब मैं क्या करता हूँ अपने flash को on करके check out करता हूँ कि यहां पे अखिर यह flash अगर जल जाती हो उसे अगर light मिल जाती हो तब वो क्या करता है तो आप देख सकते हो कि वो switch off कर दे रही है यानि कि उसे light को automatic sense करके off कर दे रही है तो दोस्तो यह है product और यह light काफी ज़्यादा खुबसूरत है आप इसे रात में यूज कर सकते है तो product के link description box में provide की है जरूर check out करें जैसे कि आप देख सकते हो कि मैं दूर से 5 feet की दूर से भी मैं sense कर वा रहा हूँ वो sense कर ले रही है तो चलिए इस वीडियो को अब इतना ही रखते हैं दोस्तो product के link best by link आपको description box में मिल जाएगी और मैं मेरूँगा आपसे एक नई unboxing में नई वीडियो में तब तक के लिए नमशकार शेहिंद बाबाई